हेलो तो दोस्तो कैसे आप लोग पिछली बार की वीडियो में हमने स्लेंडर मैन को बस धूंडा था और कुछ मस्ती नहीं करी थी तो आज मैं स्लेंडर मैन को टेम करने कोशिश करूँगा और फिर ब्रीड करने की और मुझे मत पूछना क्यूं क्यूंकि तो अगर वीडियो थोड़ी सी भी पसंदा है तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना और नीचे कमेंट छोड़ना मत भूलना ऐसी वीडियो में आप रेगिलरली पोस्ट करूँगा तो चलो शुरू करते हैं हम वर्ल्ड में आ चुके हैं पीची बार मेरे पास कॉडिनेट था वूद्लैंड वैंशन गा इस बार कुछ भी नहीं है मेरे पास तो मुझे सीधी तरीके से वूद्लैंड मैंशन धूणना पड़ेगा पता नहीं मुझे हो किता रहर है और इसमें किता मिल जाएगा तब मैं वीडियो स्किप करता हूं किता टाइम लगता है विलेज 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 वाउ इतनी खुशी तो मेरे को आज तक नहीं हुई विलेज देखके वो भी और गहांवालों कैसे हो आज तुमारी हुँँ तो कि मुझे बहुत अच्छा लग रहा है लेकिन मैं अपने मकसद से दूर नहीं हो सकता सौरी विलेजर्स पर मुझे वुड्लेंड मैंशन डूणना है यार पता नहीं मैं एक घंटे से घूंते जा रहा हूं मुझे नहीं पता था इत्ती रहा है वुड्लेंड मैंशन दिमाग खराब हो गया मेरा पूरी तरीके से ओके है मुझे थोड़े जंगल तो दिख रहे हैं प्लीज वुड्लेंड मैंशन वो क्या है क्या है वो उपर जाके देखना पड़ेगा येस वुड्लेंड मैंशन आखिर इत्ती देर के बाद और मुझे उपर स्लेंडर मैन का कमरा भी दिख रहे हैं मुझे पता है कि हम लोग अभी एंटरेंज से काफी पास हैं स्लेंडर मैन का हिल्थ बार भी दिख रहे हैं अब बस हमें एंटरेंज धूननी है यहीं कहीं होनी चाहिए कहा है यार अच्छा कॉबल स्टोन मिल गया ओके यह री एंट आपने टॉर्च खर्च करने पड़ते हैं यार और विंडिकेटर बाबू तो मुझे एक चीज़ पता है कि वो सबसे उपर है क्योंकि हमने दूर से देखा था उसका रूम सबसे उपर था आए इसकेलेटन क्या कर रहें आपर छोड़ो मुझे गया कि यहांपर कुछ नहीं आए यह सरकल बना रखा है इनों ने फाल्टू की चीज़े करने को बोल दो इंसे यह देखो WWE का रीना बना रखा है पता नहीं क्या करते हैं इसमें यह पता नहीं क्या है मुझे फाल तू नकली बेड सस्ते काम लेट्स केरी ओन एनीवेज सीडियां येस हमें अब उपर जाना है मुझे अकीन है कि अंडर मैंने सी फ्लोर पर होना चाहिए ओके स्पाइरल सीडियां मिल गई मैं तो यहां से वापिस बाहर जाने वाला था चलो अब सीधा उपर चलते हैं मेरे को और टाइम वेस्ट नहीं करना वैसे ही ने ढूडने में काफी टाइम लग गया पता नहीं क्यों मैंसे उल्टे सीधे चैलेंज करता रहता हूँ अरे हाई स्लेंडर मैन बहुत दिन हो गए कैसा है एलो ताली तो मार बाल बच्चे सब ठीक बाल तो है नहीं बचा रहे हैं ओके तो अब मुझे एक चीज़ टेस्ट करनी है मुझे देखना है कि यह माइन कार्ट में बैठता है की नहीं प्लीज अगर बैठता हो तो यह काफी हेल्पफुल हो जाएगा उसके अलावा तो मुझे पता नहीं मैंसे कैसे लेगा जाऊँगा माइन कार्ट में आजा आजा मेरी गाड़ी में बैठ जा बैठ जा आ गया फाइनली वह समय आ चुका है अब हम इसे टेम करेंगे नेदर वाट से यस टेम का बटन आ रहे है फटा फट से समाइन कार्ट से निकाल लेते हैं चल अरे का रास्ता देगते ही निकल लिया जार धोके बाज इदार तु इदार तिरको मैं टेम करके रहोंगा याद तुम लोग नॉर्मली माइनकराफ्ट में कुछ अ पालते होगे बिली पालते होगे तोता पालते होगे लेकिन नहीं मैं स्लेंडर मैं पालता हूं अरे य नाइड कैसे करते हैं ये गूल-गोल क्यों घुमा रहे हैं मुझे धीरे-चल एंडर मयन भाई धीर चल अरे क्या हो रहते है ये निक गिनना नहीं 23 मर जाएंगे गई यह गंच्रॉल को इसे मैं कर रहा हूं लेकिन मुझे समझ नहीं आ जा Ist जानता भाई मेरे ओंको जटके लग रे से अरीस डीरě दीरे चलregol 만ढ गुमा मुझे हाँ इसे चल इसे ठीक है मैं आपको दिखा सकता हूँ भी मैं बैठा हूँ इसके ओपर यह देखो खुदी देख लो बैठा हूँ मैं लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा है इसे कंट्रोल करना कैसे नहीं भाई नहीं बैठना मुझे इसलेंडर मैं के ओपर मैं घोड़े के साथ ही ठीक हूँ भाई क्या कर रहे हैं हुले हुले चल अब इसे उपर कैसे लेकर जाओं तो अभी हमारा फेस वन कंप्लीट हो चुका है मैंने इसे टेम कर लिया है अब हम फेस टू की तरह आते हैं हमें दो स्लेंडर मैन को साथ मिलाना होगा ब्रीड करने के लिए तो इसके लिए हमें माइन कार्ट की जवद पड़ेगी उने साथ मिलाने के लिए अभी मैंसे यहीं पर रखता हूँ और कॉडिनेट नोट कर लेता हूँ और हम लोग तब तक चलते हैं और दूसरा स्लेंडर मैन ढूंट गयाते हैं यह यहीं पर बैठा रहेगा फाइनली हाँ आखिर मुझे दूसरी सीडी मेल चुकी है मैं बता नहीं सकता हूँ मुझे कि इत्ती खुशी हो रही है जल्दी उपर चल कुछ बोलना भी नहीं चाता अब मैं सीधा स्लेंडर मैन को उठाते हैं और पटकते हैं स्लेंडर मैन किड्नैपिंग चालू हो चुकी है अभी इसको उठा लेते हैं रहे बाबा चल यह क्या हुआ इस वाले में बैठ जा अरे यार बैठ जाना क्यों तक आ रहा है एक और रखते हैं देर यू गो आ गया तो मेरे हिसाब से हमारा दूसरा स्लेंडर मैन कुछ उस तरफ होना चाहिए यहां से हजार ब्लॉक्स पता नहीं मैं तालंबा माइन कार्ट का रसता कैसे बनाऊंगा ठीक है खुशिश करता हूँ मैंने सारा बिल्डिंग का पार्ट स्किप कर दिया और यह एक आ गया दोनों आ गए दोनों स्लेंडर मैन हमारे जाल में फस चुके हैं यह इस ब्लॉक को हटा देता हूँ व्यू खराब कर रहे हैं निकल यहां से तो अब फिनाली की तरफ बढ़ते हुए अब हम सब देखेंगे क्या होगा जब हम ब्रीट करेंगे स्लेंडर मैन को स्लेंडर मैन से और मैं देखना चाहता होगी बेबी स्लेंडर मैन कित्ता क्यूट होता है तो लेडीज एंड जेंटलमैन अब इन्हें ब्रीट करके देखते हैं नीचे चल खा जाए से फीड का बटन नहीं आ रहा कुछ तो कुछ तो गड़ बढ़ है दया टेम मेरे क्याल से किसी और चीज़ से ब्रीड होते हैं कि सायद स्पाइडर आइस से मेभी ट्राय करता हूँ कि अधिए अधिए यह क्या है यह क्या है विदर अरे विदर पॉप अरे मुझे बच्चा स्लेंडर मैन देखना था यह क्या है अरे मैंने स्लेंडर मैन स्लेंडर मैन को ब्रीड किया है क्या हो रहे अरे उने क्यों मार रहे अरे उन लोगों ने तुझे जनम दिया यार उनको क्यों मार रहे विदर पागल हो चुग है गाइस मैं बता रहो मुझे समझ नहीं आ रहे हैं क्या हो रहे यार तुझे अपनी पेरेंट्स को क्यों मार रहे मुझे कुछ समझ नहीं आ रहे हमारे दोनों स्लेंडर मैन बहुत पिट रहे हैं सैडली शायद यह हमारे स्लेंडर मैन का अन्थ था अभी मरे नहीं वैसे हो ओ नो एक स्लेंडर मैन मर चुग है गदेडे विदर अरे हवा में उड़ रहे हैं लोग मारेंगे भी कैसे उसको नीचे जाके मार हिमाद है तो नीचे जाना बराबरी की लड़ाई कर हम लोग कुछ भी नहीं कर सकते अभी इसे मरना ही पड़ेगा सौरी स्लेंडर मैन शायद यह ते राज को नीचे जाना अरे यार दूसरे स्लेंडर मैन को मत मारी हो प्लीज स्लेंडर मैन मार उसे बार तू भी बोस है मुझे तेरे उपर भरोस है स्लेंडर मैन अरे किसी काम का ओ नो स्लेंडर मैन नहीं हमारा स्लेंडर मैन हमारा स्लेंडर मैन मर गया अब इस विदर से मैं बदला लोंगा यह नहीं बचेगा अभी से उड़ाने के यह ले इन लिए क्वाप टो चाहिए मंस्स लेंडर मैन इतनी देर से माइंड काश्च से रस्ता बना यह धना मैं दो गणते से रस्ता बना बनाकर मैने अपने जिंतर्द़ को स्कॉण करतेते यार नहीं जीना मुझे नहीं जीना इस दुनिया हमें मुझे लेकिन एक बात तो है अब जब कि हमें पदा चलतों कहें कि हम लोग Slender Man को Spawn कर सकते हैं क्यों ना एक बैटल करें अब Slender Man के धाई बहन आएंगे बदला लेने विदर अब तो तू गया अरे बाकी सब का गए यह एक की है कि इस लेन्डर में क्यों मार रहे है विदर को अरे मेरे को क्यों देख रहे हो मेरे को मत घुरो मार रहो उसे कि क्या एक ही दो Slender Man पीछे पड़े यार्व कि मैंने हजार Slender Man स्पॉन के, मारो न उसको, पता नहीं है क्या हो रहे, अरे ये दोनों भी पिट रहे है, मदद करो उनकी, क्या कर रहे हैं, सब खड़े-खड़े, ये देख, तेरे भाई पिट रहे हैं, मदद कर, जा ना, स्लेंडर मैन को मार, किसी काम के नहीं है, पाल तु है, ऐसा तो एक ए करके और सबको मार डालेगा वी नीड अदर प्लैन अभी कुछ तो दिमाग लगाना होगा यह पहाडी के पास जा रहे है शायद स्लेंडर मैं उपर चड़के से मार सके नहीं पहाडी के भी उपर चला गया हो अरे मेरे पास एक आइडिया है क्यों ना जहां पर वो एरिया डै विदर अब तो तू गया और लिटरली हजार अब तू घर चले जा सही बता रहो तू घर चले जा अब तो नहीं बत सकते हैं विदर आदी हेल्ट से अब यह क्या होगा उसकी आदी हेल्ट थी चलो एनिवेज हम जीद गए यह इसलेंडर मैं अप पार्टी बनती है हम जीद गए हैं गईज हमें मिल चुका है नेधर स्टार हम अफिशल जीट चुके हैं अपनी स्लेंडर मैं की आर्मी से तो गाइज आच की वीडियो वैसे ही काफी लंबी हो चुकी है तो आज के लिए ताई वीडियो को लाइक कर कर दो प्लीज यार सब्सक्राइब कर दो और पता नहीं स्रेंडर आर्मी का अब मैं क्या करोंगा मैं कोई जोगाड निकालता हूं शायद इस वर्ल्ड को डिलीटी करना पड़े चलो अगली वीडियो में मिलते हैं